आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ श्रद्धा तिवारी। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। ब्रिटिश तेल टैंकर पर लगी आग, इंडियन नेवी ने बुझाई। ईरान में वाहन मरम्मत की दुकान पर हमले में कम से कम 9 पाकिस्तानी मारे गए। कतरी विदेश मंत्रियों ने तेहरान का फंड जारी करने पर की चर्चा। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। ब्रिटिश तेल टैंकर पर लगी आग, इंडियन नेवी ने बुझाई। ब्रिटिश तेल टैंकर मार्लिन लुआंडा को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया है। इंडियन नेवी ने कहा कि मार्लिन लुआंडा में लगी आग पर काबू पा लिया गया है। ये वही टैंकर है जिस पर 22 भारतीय सवार है। आईएनएस विशाखापट्टनम की अग्निशमन टीम, जिसमें विशेषज्ञ अग्निशमन उपकरणों के साथ 10 भारतीय नौसेना कर्मी शामिल थे, वह 27 जनवरी को जहाज पर चढ़े। एमवी के चालक दल के साथ आग पर 6 घंटे की मशक्कत के बाद अग्निशमन दल के सफलतापूर्वक काबू पा ली है। साथ ही कहा कि टीम फिलहाल स्थिति पर नजर रख रही है। आईएनएस विशाखापट्टनम ने एमवी के एसओएस कॉल का जवाब दिया था और सहायता प्रदान करने के लिए आगे बढ़ा था। एक अमेरिकी और फ्रांसीसी युद्धपोत ने भी संकट कॉल का जवाब दिया था। भारतीय नौसेना मर्चेंट शिपिंग और नाविकों की सुरक्षा के प्रति अपनी प्रतिबद्धता पर कायम है। बता दें कि 26 जनवरी को हूती विद्रोही ने ब्रिटिश तेल टैंकर मार्लिन लुआंडा को निशाना बनाया था। इस पर 22 भारतीय सवार है। नौसेना ने कहा कि उसकी निर्देशित मिसाइल विध्वंसक आईएनएस विशाखापट्टनम को 26 जनवरी की रात तेल टैंकर से एक क्राइसिस कॉल के जवाब में अदन की खाड़ी में तैनात किया गया था। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। ईरान में वाहन मरम्मत की दुकान पर हमले में कम से कम 9 पाकिस्तानी मारे गए। ईरान के सिस्तान बलूचिस्तान प्रांत के सरवन शहर के सिरकान इलाके में एक वाहन मरम्मत की दुकान पर हुए हमले में कम से कम 9 पाकिस्तानी नागरिकों की मौत हो गई, जबकि 3 अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए। ईरान में पाकिस्तान के राजदूत मोहम्मद मुदस्सिर टीपू ने इस दुखद घटना की पुष्टि की और ईरान से मामले में पूर्ण सहयोग देने का आग्रह किया। अपने सोशल मीडिया हैंडल पर पोस्ट किए गए एक बयान में राजदूत टीपू ने हत्याओं पर गहरा दुख जताया और आश्वासन दिया कि दूतावास शोक संतप्त परिवारों की मदद करेगा। उन्होंने यह भी बताया कि जाहिदान का एक काउंसलर घटनास्थल और अस्पताल के रास्ते में है, जहां घायलों का इलाज चल रहा है। रिपोर्ट के अनुसार यह हमला पाकिस्तान और ईरान के बीच हाल ही में कई घटनाओं के कारण पैदा हुए तनाव के बीच हुआ है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर।
कतरी विदेश मंत्रियों ने तेहरान का फंड जारी करने पर की चर्चा। ईरान के विदेश मंत्री होसैन अमीर अब्दुल्लाहियन और कतर के प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी ने तेहरान के अनफ्रोजन फंड के उपयोग पर चर्चा की। अपने ईरानी समकक्ष के साथ फोन पर बातचीत के दौरान थानी ने कहा कि ईरान और कतर के केंद्रीय बैंकों के बीच समझौते के बाद फंड जारी करने की प्रक्रिया आगे बढ़ रही है। ईरान और अमेरिका के बीच कैदी अदला बदली समझौते के हिस्से के रूप में दक्षिण कोरिया द्वारा पिछले साल ईरान का धन जारी किया गया था और दो कतरी बैंकों में छह ईरानी अकाउंट्स में स्थानांतरित किया गया था। एक बयान के अनुसार दोनों पक्षों ने गाजा पट्टी में नवीनतम विकास पर भी चर्चा की और गाजा में संकट को समाप्त करने की आवश्यकता पर बल दिया। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक, फेसबुक कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त तो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।